एबीपी सांजा तुहनु रखे अग्गे यहां पर टेरिजम में रवाईव हो सकता है यह कोशिश की जा रही है अभी रिवाइज होने का कोई चांस नहीं है, अगर रिवाइज होने का चांस होता तो अब तक हो जाता, इसका कोई चांस नहीं है क्योंकि पंजाब के लोग समझ गए है कि टेरिजम का असली मतलब क्या है और इसमें क्या होता है विज़ा आपको लगता है कि ब्लैक लिस्ट है जो वो रिवीव होनी चाहिए जब आपको लगता है कि टेरिजम पंजाब में नहीं आप कहते हैं कि रिवाइब किसी भी तरह से नहीं होगा ये शोचल एकनॉमिकल मटीरियल कंडिशन कोई ऐसी नहीं है तो इतने इतने दिनों से वो वहाँ आए तो रिवीव क्यों नहीं होना चाहिए ब्लैक लिस्ट रहने तो उनको बाहर के देशों में है जाने तो आराम से रहते हैं यहां के तंग करेंगे क्या होता है आपको लगता है कि यही खतरा जो बनावाए पिशली दिनों से जो लगातार चीजी होई इसी तरह का कोई बड़ा खतरा आ सकता है अगर रिव्यू होती है लिस्ट देखिए एक ट्रस्ट की बात है और ट्रस्ट एक दफ़ा चले जाए तो उसको वाफस रिवाईव करना बड़ा मुश्किल होता है वो ट्रस्ट जो मिस्स गांदी की असैसिनेशन थी उससे बड़ा ब्रीच अफ़ ट्रस्ट और नहीं हो सकता और उन असैसिन्स का आप उनको आप सरुबा दे रहे हैं उनको अनर कर रहे हैं इस से ज्यादा कमीनगी और उसको किस लफ़ज़ में कंडेम करूँ है आपको यह लगता कि जितना उन्हों किया था जो भी उन्होंने पञजाब में गल्त किया जो कुछ भी किया वो उन्होंने भुगत लिया अब तो लास्ट में अ अग उन्होंने क्या भुगता है उन्होंने तो यह डेस से बाहर अपनीथ देश से बाहर रहे अपनी धर्ती से बाहर होगे थे उन्होंनने तो यह सब सीज़े स्टार्ट करके चले गए वहां जाके प्रापरिटीज बना ली है लोगों पैसा कठा कर दिया कि हम प्झाब को यह करते इंदे की adult सो कटे होते हैं कि हम फ्लाव फ्लाव आदमी को एसेसिनेट कर देंगे यह एक्टिविटीज अभी चल रही है बन नहीं हुए है तो उनको क्यों वावसाने देता है यहां के हैं कई जो उनको वावसाना चाहते हैं बिल्कुल नहीं होना चाहिए पंजाब के फॉर्मल डीजीपी के पीएस गि जिनका कहना एक्टि पंजाब में आतरकवाद रवायू नहीं हो सकता पर जो ब्लैक लिस्ट है जो काली सूची है वो खतम नहीं होनी चाहिए